FOOD AND FUN, chapter number 21, D words. First one, vessels, V E S S E L S, vessels. Vessels का मतलब होता है बर्तन। Second one is hostel, H O S T E L, hostel. Hostel को हिंदी में बोलते हैं छात्रावास। Third one is hugged, H U G G E D, hugged. Hugged मतलब गले लगाना। Fourth one is chatted, C H A T T E D, chatted. Chatted मतलब बातचीत। Fifth one is huge, H U G E, huge. Huge मतलब बहुत बड़ा। Sixth one is boiling, B O I L I N G, boiling. Boiling का मतलब होता है उबलना। सेवेंथ वन is ardas, A R D A A S, ardas. Ardas का मतलब होता है प्रेयर इंग्लिश में, और हिंदी में दूसरा मतलब होता है प्रार्थना। Eighth one is material, M A T E R I A L, material. Material का मतलब होता है सामग्री। Ninth one is contribute, C O N T R I B U T E, contribute. Contribute मतलब योगदान देना। Tenth one is quickly, Q U I C K L Y, quickly. Quickly मतलब जल्दी से। Hello students, today we will study chapter number 21, FOOD AND FUN. Tring the door bell rang. तो बेल की आवाज आती है बच्चों, कैसे आवाज आती है? ट्रिंग ट्रिंग ऐसे डोर की आवाज आती है। When Manpreet open the door, she saw Divya and Swastik there. जब मनप्रीत दरवाजा ओपन करता है ये डोर बेल को सुनकर, तो वो देखता है कि उसके सामने कौन है, दिव्या और स्वास्तिक खड़े हैं। She called out excitedly, Gurnoor look who has come. वो एक्साइटेड मतलब कि खुशी हो जाता है और वो जोर से बोलता है, गुरनूर देखो कौन आया है। गुरनूर केम रनिंग, गुरनूर है वो दौड़ती हुई आती है। When she saw her friends she hugged them happily. जब उसने देखा कि उसके घर पर उसके फ्रेंड्स आए, उसको देखकर वो खुश हो गई और उसको हग किया हैप्पी होकर। When did you come from the hostel boarding school. वो पूछती है कि तुम लोग कब आए हॉस्टल में से। हॉस्टल का ब्रैकेट में क्या लिखा है? Boarding school. Just yesterday, वो आंसर देती है कि जस्ट अभी फिलहाल हम कल ही आए हैं। वेयर आर योर पेरेंट्स, कि तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं। We want to meet them, Swastik said, कि हमें उनसे मिलना है। ऐसा कौन बोलता है? स्वास्तिक बोलता है। तो उसका आंसर देती है they are at the gurdwara, कि वो लोग हैं वो कहाँ पर गए हैं? गुरुद्वारे में गए हैं। We were about to go there too, कि हम भी वहां पर जाने की तैयारी कर रहे थे। गुरनूर रिप्लाइड, गुरनूर ऐसा बताती है, oh good, we will also come with you said Divya. Divya बताती कि अच्छी ठीक है, तो हम भी तुम लोगों के साथ वहां पर आएंगे।
You come home only in the vacation, do you like staying in your hostel? कि तुम लोग तो सिर्फ वेकेशन में ही आते हो, तो क्या तुम लोगों को अपनी हॉस्टल में रहना पसंद है? You must be missing your parents, कि तुम लोगों को वहां पर हॉस्टल में अपने मम्मी पापा की तो याद आती ही होगी। गुरनूर आज, ऐसा कौन पूछता है? गुरनूर पूछती है। Divya said we do miss them, कि हाँ हमें, हम उसको मिस तो करते हैं हमारे पेरेंट्स को, but hostel life is fun, लेकिन हॉस्टल की लाइफ है वो भी एक फन है, वो एक मज़ा है। Even if we don't always like the food, we enjoy eating together with all the children. कि कभी कभार क्या होता है कि हमको खाना अच्छा नहीं लगता, लेकिन हम सब लोग मिलकर खाते हैं सब बच्चे, तो हमें अच्छा लगता है। You know when someone in our hostel gets homemade food, we all rush to their rooms. कि तुमको पता है कि जब हमारे हॉस्टल में कोई आता है और अपने अपने घर का खाना लेके आता है तो हम सब क्या करते हैं, हम सब रश मतलब कि भाग के उसके कमरे में चले जाते हैं। That food finish within the minutes, और वो खाना होता है उसको हम थोड़ी ही मिनट्सों में ये ख़त्म कर देते हैं। स्वास्तिक सेड लाफिंगली, ये बात करता है स्वास्तिक हंसते हुए सबको इस तरह से ये स्टोरी बताता है हॉस्टल की। The Gurudwara, the children chatted all the way to the gurdwara. चारों बच्चे रास्ते पर जब जा रहे थे गुरुद्वारा की तरफ, बातें करते करते चलते गए। There they cover their heads, वहां पर जाकर उन्होंने अपना हेड है वो कवर किया। तो देखो बच्चों यहाँ पर देखो ये इस बॉय ने किस तरह से अपने हेड को कवर किया है, उस तरह से सबने अपने हेड को कवर किया। They went into the kitchen of the gurdwara, फिर वो वहां से कहाँ पर गए, गुरुद्वारा का किचन था उसके अंदर गए। It was very huge, जो किचन था वो बहुत बड़ा था। A lot of activity was going on there, वहां पर बहुत सारे कामकाज हो रहे थे। Food was being cooked in huge vessel, खाना पक रहा था बहुत बड़े वेसल्स के अंदर। वेसल्स का मतलब होता है बर्तन, बड़े बड़े बर्तन के अंदर खाना पक रहा था। On one side the chana and urad dal was boiling, और एक तरफ चना की और उड़द दाल है वो क्या हो रही थी, बॉईल हो रही थी। In another vessel the cauliflower and potato vegetable was being made, कि दूसरे जो वेसल थे उसके अंदर कॉलीफ्लावर और पोटैटो है वो वेजिटेबल उसकी सब्जी बन रही थी। There is your papa Gurnoor, let us go and meet him, Swastik said. फिर स्वास्तिक बोलता है कि देखो वहां पर गुरनूर तुम्हारे पापा है, चलो वहां पर जाते हैं और उनसे मिलते हैं। ऐसा कौन बोलता है, स्वास्तिक बोलता है। What are you doing here, Manjeet Singh was happy to see the children. और मंजीत सिंह बच्चों को देखकर खुश होते हैं और पूछते हैं कि आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो।
Uncle, can we also help in the kitchen? What are you preparing? Swastik asked कि अंकल क्या हम आपको हेल्प कर सकते हैं किचन में, आप क्या बना रहे हो, ऐसा स्वास्तिक पूछता है। Manjeet Singh said, I am preparing kadha prasad. Manjeet Singh बताते हैं कि मैं कढ़ा प्रसाद बना रहा हूँ। It takes a lot of effort to roast the flour in ghee in this big kadhai. की इसमें बहुत सारा एफर्ट लगता है रोस्ट मतलब कि सेकने में, ये जो फ्लोर मतलब कि आटा है उसको घी में सेकने में बहुत टाइम लगता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ी कढ़ाई है। In this big kadhai. This is a kind of halwa, isn't it? तो एक तरह का हलवा है। When will you add sugar in it? Divya asked. और दिव्या पूछती है कि अब आप इसमें शुगर कब ऐड करोगे? They saw Manpreet mother and rush to meet her. फिर उन्होंने मनप्रीत की मम्मा को देखा और उनको मिलने के लिए उस तरफ भागे। Divya asked, what are you doing aunty? Divya पूछती है कि आंटी आप क्या कर रहे हो? बेटा we are rolling chapatis to bake them in this tandoor. फिर वो आंटी वो बताती है कि बेटा हम क्या कर रहे हैं, रोटी को बेल रहे हैं ताकि इस तंदूर में हम सेक सके। So many chapatis at once go, कि एक सारी कितनी सारी चपातीस बन जाती है। दिव्या वॉज सरप्राइज। दिव्या तो ये देखकर सरप्राइज हो गई। देखो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में दिखाया गया है कितनी सारी चपातीज है। Can I help? Divya पूछती है कि क्या मैं मदद कर सकती हूँ? श्योर, कम एंड ट्राई, कि हाँ जरूर आओ और यहाँ पर ट्राई करो। हेल्प एवरीवन कैन हेल्प, कि यहाँ पर हर लोग, हर सभी लोग हैं वो मदद कर सकते हैं। But wash your hand first, लेकिन पहले तुम अपने हैंड वॉश करके आओ। रिप्लाइड आंटी। आंटी ऐसा बताती है कि हाँ तुम भी मदद कर सकती हो, लेकिन पहले तुम अपने हैंड वॉश करके आओ। Divya washed her hands and join the group near the tawa. कि दिव्या अपने हैंड वॉश कर लेती है और जो ये रोटी बनाने का ग्रुप है जो तवा के पास वहां पर उन लोगों को ज्वाइन करती है। The tawa was very hot. जो तवा था वो बहुत गर्म था। She started applying ghee on the chapatis as they were being taken out of the tawa. फिर वो क्या करती है दिव्या, जो चपातीज रेडी हो गई है उसके ऊपर वो घी अप्लाई करना शुरू करती है। Swastik wondered aloud, who brings all the material to cook so much food? Swastik है वंडर करते हुए अलाउड जोर से बोलता है कि इतना सारा मटेरियल कौन लेके आता है फूड को कुक करने के लिए, सारी चीजें कौन लाता है। One of the ladies answer, उनमें से एक लेडीज है वो आंसर देती है, everyone here contributes in some way और the other. यहाँ पर सब लोग थोड़ा थोड़ा कोई भी तरह से कंट्रीब्यूट करता है। Some arrange for the material, कुछ लोग हैं वो मटेरियल का अरेंजमेंट करते हैं। सम गिव मनी, कुछ लोग पैसे देते हैं। And others help in the work, और कुछ लोग हैं वो मदद करते हैं खाना बनाने में। तो देखो बच्चों यहाँ पर सब लोग खाना खाने बैठे हैं और ये भैया है वो किस तरह से सबको खाना पिरोस रहे हैं।
So Swastik, how do you like it? Have you ever cooked before? Teased Manpreet. तो मनप्रीत है उसको टेस्टेड करते हैं, मतलब कि चिढ़ाते हैं, टीज करते हैं और बताते हैं कि तुम्हें स्वास्तिक ये चीज़ कैसी लगी, क्या तुमने कभी ऐसा खाना बनाया है? Have you ever cooked before? क्या तुमने कभी खाना पकाया है? No, but I am enjoying working with everyone. मैंने कभी ऐसा पहले नहीं किया, लेकिन सबके साथ वर्क करने में मुझे मज़ा आ रहा है। सेड स्वास्तिक, स्वास्तिक ऐसा बताता है। We hardly realise how all this food, chapatis, rice, halwa, dal and vegetable got prepare so fast. कि हमें हार्डली रियलाइज होता कि इतना सारा फूड है, चपाती, राइस, हलवा, सारे फूड के नेम्स का आइटम बताता है और बताता है कि किस तरह से ये इतना फास्ट प्रिपेयर होता है। आफ्टर अरदास कढ़ा प्रसाद वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड। तो आफ्टर अरदास बच्चों, अरदास का मतलब होता है प्रेयर या प्रार्थना। कढ़ा प्रसाद वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड, उसके बाद कढ़ा प्रसाद है वो सबको डिस्ट्रीब्यूट हुआ। Some of the boys quickly laid out duries in the veranda and all the people sat down in rows to have langar. फिर कुछ बॉयज थे वो क्विकली मतलब जल्दी से उन लोगों ने क्या एक बिछाया, जिसे क्या कहा जाता है ड्यूरीज, तो कहाँ पर बिछाया, वेरंदा में, और सब लोग ये रोज बनाकर लंगर करने के लिए बैठ गए। तो देखो बच्चों, हमने ऊपर पिक्चर में देखा था किस तरह से सब लोग खाना खा रहे थे। Some people served food and others served water. कुछ लोग खाना परोस रहे थे और कुछ लोग पानी। Everyone ate together, सबने मिलकर खाना खाया। After finishing food everyone picked up one's own plate. सब खाना खाने के बाद सबने अपनी अपनी प्लेट उठाई। And put it in a big drum, और एक बड़े से बर्तन था, बिग ड्रम था, उसके अंदर रखे। People who were serving ate in the end, जो खाना लोग परोस रहे थे उन लोगों ने सबके लास्ट में खाना खाया। They clean the place and wash the utensils. वहाँ पर वो जो जगह पर खाना खाने के लिए बैठे थे उस प्लेस को क्लीन किया और बर्तन साफ किए।